जेहिन दोस्तो स्वागत एक बार पुनें आप सभी का अपने इस यूटूब चैनल टॉपर गेलक्सी पर दोस्तो इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ वासुदेव सर्ण अगरवाल जी का जियोन परीचे जोकि आपके बोर परीच्छा के लिए काफ़ी में इंपोर्डन होने वाला है तो आज के इस वीडियो मैं आपको बहुत ही सेंपल तारीके से एकदम अच्छे से बताऊंगा जियोन परीचे कैसे आपको गोड की कॉपी पर लिखना है साथ ही इनका साहितिक परीचे का से देना है वो सारा कुछ इस वीडियो में आपको कम्पलीट बताने वाला हूँ सबसे पहले थी कि आपको इस परकार से हेडिंग डालना है और जियोन परीचे वाली हेडिंग में कितने सब्द लिखने हैं वो आपको मैं चलिए बता दिता हूँ तो लिखना है कि डाक्टर वासुदेव सन अगरवाल जी का जन्म सन 1904 वी में मेरट जिले के खेडा नामा ग्राम में हुआ था तो ये हमारा हो गया मतलब इनका जन्म जो है मतलब माता पिता लखनव में रहते थे और इनका जो बच्चपन है वो भी लखनव में ही बेतीत हुआ था ठीक है अब इसके बाद आपको लिखना है लखनव विश्व भी दिया ले से इन्होंने MA ठीक है यन्होंने MA की परिक्षा उत्रीड की यहीं से इन्होंने PhD वा से करी और डिलेट मतलब डाक्टर अप लेटरेचर तो डिलेट की उपाधि भी यहां से प्राप्ट की इसके बाद यहां पर है यह बनारस हिंदू भी सुविध्याल है यहां पर पूरातत एवं प्राचीन इतिहास विभाके अध्यक्ष एवं आचारे रहे यह हो गया इसक सब्सक्राइब के जाने माने लेखक डाक्टर वासुदेव सर अगरवाल जी की म्रत्यू सन 1967 में हो गई ठीक है उनकी दिहान दिन का हो चुगा था यह इस प्रकार से लिखना है जीवन परिचे वाली हेडिंग अब आपको 12 में साहित्तिक परिचे में आपको क्या लिखना ह व्यक्रदें वैत्तित किया इनके हर्दय में साहित्य सेवा के प्रती अनमोल वीचार थे इन्होंने मुख्य रूप से पुराततोंakers बिशह बनाया ठीक है पुराततों इनका मुख्य रूप से बिशह था और अपनी रचनाव में संस्कृती और प्राचीन इतिहास का रूप को प्रस्थुत किया तो देगे शाहित्की परिष्य में अपको इतना लिखना है जो कि मैने आपके सामने पूरा रख दिया स्क्रीन सॉट आप ले सकते हैं तो साहित्तिक परिष्य हो गया और हमारा जियोंगी परिष्य होगाँ अब आता है पाडिनी कालिन भारत और संपादल में जायसी पनमावत की संजीवनी व्याक्या तो ये इनकी प्रमुक करतियां है तो दोस्तों उमीद करूँगा कि आपको ये जीवन परीचे बहुत अच्छे से समन्द में आ गया होगा कैसे कॉपी पर कितने सब्दों में लिखे आना है औ और ऐसे इंपर्टन वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जय हिंद वन दे मात्रम।